पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु। कल हम लोगों ने मृतकों का संस्कार कैसे कराना है, मृतक लोग भी कलीसिया का एक अंग है, इसलिए आदर सम्मान के साथ उनके दफन दफन विधि होना चाहिए आदि बातों पर मनन चिंतन किया। तो किसी का टिप्पणी मिला है, मुर्दों को मुर्दे दफनाने दो। किस मतलब से उन्होंने वो टिप्पणी किया नहीं मालूम, लेकिन उसे पूर्व में किसी ने आग्रह किया था इसी बात पर थोड़ा क्लास लेने के लिए, इसका क्या अर्थ है। लूकस के सुसमाचार उसके अध्याय नौ वाक्य उनसठ और साठ में यह लिखा है, ईसा मसीह ने किसी दिन किसी से कहा, मेरे पीछे चले आओ। परंतु उस समय उस व्यक्ति ने प्रभु को उत्तर दिया, प्रभु मुझे पहले अपने पिता को दफनाने के लिए जाने दीजिए। तब ईसा ने उससे कहा, मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो, तुम जाकर ईश्वर के राज्य का प्रचार करो। इसका मतलब ईसा मसीह ने किसी व्यक्ति को ईश्वर के राज्य में का प्रचार करने के लिए बुलाया। तब उसने ईसा मसीह से कहते हैं, सबसे पहले मेरे जो कर्तव्य है, मैं घर का बड़ा हूँ, मेरे माता पिता का देखभाल करना और परिवार को चलाना, ऐसे ऐसे मेरा कुछ कर्तव्य है। विशेषकर यहाँ पर उसने कहा, मेरे पिता को पहले मैं दफना दीजिए। बाइबल पंडितों का ये भी मत है, इसका ये मतलब नहीं है कि उसका पिता वहां पर मर कर के पड़ा है, क्योंकि ईसा मसीह के पास वो आया है वचन सुनने के लिए, ईसा मसीह को सुनने के लिए, ईसा के साथ था। तब ईसा मसीह ने उससे कहा, तुम जा कर के स्वर्ग राज्य का सुसमाचार सुनाओ। तो उसका मतलब इसने ये कहा, मुझे मेरे पिता का दफन करने दो, इसका ये मतलब हो गया जब मेरा पिताजी सब, माता पिता सब मर जाएंगे, मेरा जो कर्तव्य जो उनके प्रति है वो सब जब खत्म हो जाएगा, जब मुझे रेस्ट हो जाएगा, उससे छुटकारा मिल जाएगा, तब मैं आपका कार्य करने के लिए निकलूंगा।
मुझे याद आ रहा है, इसी प्रकार किसी व्यक्ति के सेंट्रल गवर्नमेंट में नौकरी कर रहा था, आ, प्रभु की सेवा करने के लिए उन्हें बहुत ज़्यादा इच्छा है, तो आ, प्रभु के कार्य के लिए जुड़ने के लिए जब उनसे आग्रह किया, हाँ नौकरी सब छोड़ दो, अभी इतना तो किया है, आ, उतना उनका कोई आ, परिवार के प्रति ये भी नहीं है क्योंकि शादीशुदा नहीं है, आ, वह पूर्ण रूप से स्वतंत्र था, इसलिए भी आ, नौकरी इतना कर कर के प्रभु की सेवा में पूर्ण रूप से समर्पित करने के लिए आग्रह किया। तब उनका जवाब मैं आज भी याद कर रहा हूँ, हाँ कुछ वर्ष और करने दो, आ, इसके बाद रिजाइन करेंगे, आएँगे। लेकिन उतने समय के अंदर ही उनको एक प्रमोशन वगैरह मिल गया, फिर से आ, वो कुछ समय और करने का इच्छा आ गया, रिटायरमेंट तक वो काम किया। बीच बीच में बोलता हाँ अभी रिटायरमेंट होकर के पूर्ण रूप से प्रभु के लिए समर्पित करेंगे। लेकिन जब रिटायरमेंट हुआ, वो स्वयं तो शादीशुदा नहीं, उनका कोई संतान नहीं, लेकिन उनके रिश्तेदारों का जो घर में उनके अपना सहा जो रिश्तेदार है, भाई बहन है, उनके घर में जाकर के उनके कुछ समस्याओं को निपटने के लिए गया। वहाँ पर मेरे विचार में एक दो साल रहे। इसके बाद भी उनको ये समय नहीं मिला प्रभु का कार्य में फिर से लग जाएँ। लेकिन उनका मृत्यु भी बड़े जल्दी हो गया, कुछ बीमारी हो करके। मेरे कहने का तात्पर्य है, जब प्रभु का जो कॉल उनके मन में भी है, मुझे प्रभु का कार्य करना है, लेकिन जो सांसारिक, जो भौतिक, जो आकर्षण के कारण, जो पैसे का जो आकर्षण है, इसके कारण जो नौकरी है वो छोड़ने और प्रभु का कार्य करने के लिए ये बाधा हो गया। यहाँ पर ईसा मसीह ने इस व्यक्ति से भी यही कहा, स्वर्गराज्य की घोषणा करने के लिए, उसका प्रचार करने के लिए ईसा मसीह ने उसे चुना और उसको भेज रहा है, लेकिन वो बोल रहा है मेरे घर का जो आ, समस्या है उसको सबसे पहले निपटाऊं। पिता मरा नहीं, इसका मतलब है जब तक पिता नहीं मरेंगे हम आपका सेवा नहीं कर सकता, उनका देखभाल करेंगे, उनकी मृत्यु के बाद मैं ये सब करूँगा।
हम अपने अंतःकरण का जांच कर करके भी देख सकते हैं। कई बार हम लोग इस प्रकार का अनेकों बहाना ढूंढा होगा। कई लोग प्रार्थना के लिए समय नहीं, हाँ मेरे रिटायरमेंट के बाद, मेरे ये काम होने के बाद, मेरे बच्चे की शादी के बाद, मुझे ये होने के बाद मैं ये सब करूँगा, ऐसे बोलने वाला कितने लोग इसके बाद ऐसा किया। प्रभु जब पुकारता है तब हम लोग कुछ ना कुछ बहाना बनाता है। तब इस कंडीशन में प्रभु उससे कहता है, मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो, मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो। कल के हमारे जो मृतक लोगों का किस प्रकार दफन विधि करना है, कलीसिया आदर सम्मान के साथ उनके दफन विधि करना है और उनके लिए प्रार्थना करना है, आदि आदि बता करके एक क्लास लिया। अनेकों लोगों ने उसको सराहना, अनेकों लोगों को उसके अंदर से बहुत कुछ सीखने के लिए मिला। ये क्लास भी आप लोगों के बीच से किसी ने आग्रह किया था, जो दफन विधि के विषय में अनेकों जगहों पर अनेकों प्रकार का गलत अंधविश्वास का कर्म भी चलता है, इसके विषय में भी थोड़ा क्लास डालने के लिए, इसलिए मैंने उस क्लास को भी लिया था। लेकिन उस क्लास को सुनने के बाद टिप्पणी आया, यही मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो। क्या अर्थ है उसका? क्या अपने प्रियजनों को सही रूप से दफन विधि नहीं करना है? मुझे मालूम है ये टिप्पणी जिन लोग ऐसा ऐसा उल्ट पुल्ट जो टिप्पणियां लिखते हैं, मैं उन लोगों का दफन विधि में भाग ले चुका हूं, ऐसे लोगों का। जैसे घर में एक कुत्ते को पालता है, अगर वो मर गया, इसके बाद उसको दफन करने के पहले उसके विषय में चर्चा करते हैं, ये कुत्ता बहुत भौंकता था, जब जब मैं इधर आता था तो ये पूंछे हिलाता था, ये ना उसके ज़िंदगी के कई कहानियाँ हम लोग बोलेंगे। और अड़ोस पड़ोस भी आकर के, हाँ ये बहुत अच्छा था, यहाँ कोई चोर आने के लिए नहीं देता था, ये करता था, उसके जीवन काल में उसने जो किया आ, उसका वर्णन थोड़ा बढ़ा चढ़ा करके बोलना, इसके बाद उस कुत्ते को दफनाता है। ये जो जो टिप्पणी लिखा है, जो कैथोलिक कलीसिया आदर सम्मान के साथ कब्र बनाना और उनका पुनर्जीवन के उस विश्वास में उनके दफन विधि आदर सम्मान के साथ करना, यह सब जो क्लास में सुना, तब ये टिप्पणी लिखना असमय में, असमय पर ये जो घंटी बजाने वाला जो कार्य है, इसका अर्थ वो स्वयं भी शायद नहीं समझते हैं। एक वचन मन में आया, उसको बक लिया है। लेकिन ईसा मसीह यहाँ पर इसको बोलने के पीछे का अर्थ समझना है। इसका पृष्ठ, इसके पीछे की कहानी मैंने बताया कौन सा जो समय प्रभु ने ये कहा। किसी को प्रभु के कार्य के लिए प्रभु चुनता है, लेकिन वो संसार के कार्य के लिए, धन कमाने के लिए, अन्य सांसारिक बातों के कारण उसको स्वीकार नहीं कर रहा है। उन चीजों को निपटारा के बाद ईश्वरीय कार्य करने का जब निर्णय करता है, उनके लिए प्रभु का वचन है, मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो। अभी इसका अर्थ भी हमें समझने की जरूरत है। ईश्वर ने किसी को किसी अच्छे आध्यात्मिक कार्य करने के लिए, स्वर्ग राज्य के प्रचार करने के लिए, बहुत अच्छा एक कार्य के लिए चुना है। ईश्वर के जो कार्य है, आध्यात्मिक कार्य है, हमारे जीवन में पहला स्थान देना है, ये इसका पहला अर्थ है। मुर्दों को मुर्दे दफनाने दो, इसका मतलब है जो लोग आध्यात्मिक रूप से डेड है, मरा हुआ व्यक्ति, आत्मिक कार्यों में जिसको कोई रुचि नहीं है, ऐसे लोग जो आत्मिक रूप से मरा हुआ इंसान के साथ रहने दो, उनका देखभाल वे लोग करने दो। आपको जो ईश्वरीय कार्य के लिए भी चुना है, आप अपने जीवन में पहला स्थान प्रभु को देना चाहिए। प्रभु के कार्य करने के बाद संसार के कार्य करना है। हमारे चुनाव प्रभु के कार्य के लिए। बपतिस्मा प्राप्त प्रत्येक व्यक्ति, हम लोग पिछले क्लासों में मनन चिंतन कर चुके हैं, वह एक पुरोहित बनता है, वह एक नबी बनता है, वह एक राजा बनता है करके। हर एक बपतिस्मा प्राप्त व्यक्ति को प्रभु का कार्य के लिए प्रभु ने चुना है। इसलिए ईश्वर ने बपतिस्मा के द्वारा अपने से वो मेल करवाया है। इसलिए हमें सर्वप्रथम आ, जो आ, जो कार्य करना है वो प्रभु का कार्य, प्रार्थना का कार्य, अन्य लोगों के बीच में प्रभु का सुसमाचार को सुनाना, लोगों के सामने अपना जीवन उन लोगों के लिए एक उदाहरण बनाना। हमें संसार का कार्य, घर का कार्य हो या धन कमाने का, कोई भी ऐसा भौतिक कार्य को हमें दूसरा स्थान देना चाहिए। यही इसका मतलब है।
मृत्यु के विषय में एक दो वचन और बोलना जरूरी है। रोमियो का पत्र उसके अध्याय सात वाक्य चार के अंदर वहाँ पर संत पौलुस रोमियो को लिखते हुए कहते हैं, जो लोग ईसा मसीह के शरीर के अंग बन गया है बपतिस्मा के द्वारा, वो अभी संहिता के दृष्टि से मर चुका है। संहिता का उनके साथ कोई लेना देना नहीं है, क्योंकि वो मसीह के साथ मसीह में विश्वास करने के द्वारा मसीह के साथ वो एक हो गया है और मसीह के लिए फल उत्पन्न करने वाला बनना है। सबसे पहले फल मसीह के लिए, क्योंकि मसीह का शरीर का अंग बन गया है। अभी नियम कानून बताता है अपने माता पिता का आदर करना, उनका सेवा करना, ये सब जो है, जो नियम संहिता जो है, सबसे पहले मसीह के प्रति जो कार्य, ईश्वर के प्रति जो कार्य है, वो इसके बाद उनके प्रति जो कार्य कर्तव्य करना है। यह है संहिता नियम के अनुसार हम लोगों को मरने की जरूरत है। दूसरा, पाप के लिए मरने के विषय में आ, रोमियो का पत्र दिया है छह वाक्य ग्यारह के अंदर हमें मिलेगा, पाप के लिए मरना अर्थात हमारे जीवन में मसीह के शरीर के साथ एक होने के कारण पाप के साथ कोई संबंध नहीं, पाप विचार, पाप प्रवृत्ति, इसके साथ हमारा कोई संबंध नहीं। हम लोग मसीह के साथ दफनाया गया है, मसीह के साथ मर गया है, हमारे पुराने पापों को मसीह के क्रूस पर डाल दिया है। मसीह कब्र से तीसरे दिन जी उठा, उस जी उठने वाले प्रभु के साथ हम लोग भी नया व्यक्ति बनकर के जी उठा है। इसलिए पाप के लिए हमारे ऊपर कोई अधिकार अभी नहीं है। तो ये जो मृत्यु जो है, यदि हम लोग एफेसियों का पत्र दिया है दो वाक्य एक को पढ़ेगा, वहाँ पर भी पाप के कारण पाप में मरे हुए इस इसके विषय में लिखा हुआ है। मृत्यु इसका मतलब है हमें संहिता के नियम कांड से और पाप से अलविदा कर मसीह से जुड़कर मसीह के लिए जीवन जीना है। मसीह के कार्य को, आध्यात्मिक कार्य को जीवन में पहला स्थान देना है। हमें नौकरी करना या बिजनेस करना या धन कमाना, ये सब प्रार्थना भक्ति मसीह के कार्य के बाद, ईश्वर के कार्य के बाद हमें उसके विषय में सोचना है। जीवन में पहला स्थान, जब तक आप मसीह को, प्रभु को आध्यात्मिकता को नहीं देता है, आप पाप में पड़ा है, आप वही पुराना नियम में बंधा हुआ व्यक्ति है, आप शैतान के हाथ में हैं, आपके परिवार ईश्वरीयता में मुक्ति प्राप्त नहीं किया है। आइए हम अपनी आंखों को बंद करें। आज प्रभु हमसे कहते हैं, मुर्दों को अपने मुर्दे दफनाने दो। आत्मिक रूप से जो मरा हुआ इंसान, जो ईश्वर से जुड़ करके भक्ति का, प्रार्थना का, स्वर्ग राज्य का कार्य नहीं करता, ऐसे लोग जो शारीरिक रूप से जो मरा हुआ है, ऐसे लोगों को दफनाने दो। आत्मिक रूप से मरे हुए लोग, हमें आत्मिक रूप से मरा हुआ नहीं, बल्कि हमारे ऊपर उस मृत्यु को कोई वश नहीं है, कोई अधिकार नहीं है, इसको हमें स्वीकार करना है। हम अपना बुलाहट को पहचानें। यदि बपतिस्मा हमने प्राप्त किया है, मसीह के शरीर का एक अंग बन गया, हम एक नया व्यक्ति बन गया। अभी सबसे पहले स्वर्ग का राज्य, मत्ती का सुसमाचार छह तैंतीस, तो सबसे पहले ईश्वर का राज्य, धार्मिकता, उसकी खोज करो, बाकी सब यूं ही तुम्हें मिल जाएगा। बपतिस्मा के द्वारा प्रभु में एक होने के कारण सबसे पहला स्थान ईश्वर को देना। प्रार्थना, भक्ति, बाइबल पढ़ना, चर्च, मिस्सा बलिदान, इसको पहला स्थान। हर रोज प्रार्थना करने का, पारिवारिक प्रार्थना करने का, रोज बाइबल पढ़ने का, एक आत्मिक जीवन जीने का, इस प्रकार अन्य लोगों के लिए उदाहरण बनने का निर्णय कीजिए। प्रभु ने जो बुलाहट मुझे दिया है, उस बुलाहट में ईमानदार रहने का, आत्मिक जीवन के लिए पहला और ज्यादा महत्व देंगे। सांसारिक कार्य गतिविधियों के लिए दूसरा स्थान। निर्णय कीजिए। हम अपने पुरोहितों के लिए, धर्म बहनों के लिए, सुसमाचार प्रचारकों के लिए, अन्य प्रभु के कार्य करने वालों के लिए भी प्रार्थना करें। उन्होंने जो आध्यात्मिकता को पहला स्थान दे करके जीवन में जो चुनाव किया है, उसमें शक्ति एवं सामर्थ्य के साथ, विश्वास के साथ, ईमानदारी के साथ रहकर कार्य करने के लिए आत्मिक शक्ति उन्हें मिले। प्रभु सदा उनके साथ रहकर उनके हर कार्य में सफलता प्रदान करे, अनेकों आत्माओं को बचा पाए।
सबों के लिए प्रभु को धन्यवाद दें। पिता, पुत्र और पवित्र आत्मा के नाम पर आमीन। आप सबों को जय यीशु।